नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल different moods में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों, जब भी आपको FD करवानी होती है, आप सीधा बैंक या पोस्ट ऑफिस जाते हैं और वहां जाकर FD की रिक्वेस्ट देते हैं, लेकिन उस FD करवाते समय आपको ये नहीं मालूम होता कि FD भी कई तरह की होती है, जिससे आप अलग-अलग तरह के फ़ायदे उठा सकते हैं। यही आज के वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, FD को हम बहुत नामों से जानते हैं। FD यानी कि fixed deposit, टीडी यानी कि टर्म डिपॉजिट, लेकिन दोनों का मतलब एक ही है। FD टीडीआर हो सकती है, STDR, tax saving FD, corporate FD, regular FD, flexi FD, senior citizen FD, NRE FD, NRO FD, कई तरह की FD होती है। FD आप मिनिमम सात दिन की करवा सकते हैं, कई बैंक्स बीस दिन की FD ऑफर करते हैं। Bank, post office, private companies, corporate sector banks, small finance banks भी FD ऑफर करते हैं। ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों तरह आपको FD मिल जाती है, लेकिन जो मेन मुद्दा है वो ये है कि FD होती कितनी तरह की है। सबसे पहले जानते हैं टीडीआर यानी कि टर्म डिपॉजिट रिसीट, इसे एफडीआर भी कह सकते हैं, fixed deposit रिसीट। ये वो FD है जिसमें आपको इंटरेस्ट एक पर्टिकुलर टेन्योर के बाद पे कर दिया जाता है। कहिए कि आप इंटरेस्ट मंथली ले रहे हैं, क्वार्टरली, हाफ ईयरली या फिर ईयरली, इंटरेस्ट साथ साथ आप अपने सेविंग अकाउंट में लेते रहते हैं। दूसरी होती है एसटीडीआर यानी स्पेशल टर्म डिपॉजिट रिसीट। इसे हम इंटरेस्ट री इन्वेस्टमेंट FD कह सकते हैं, कम्युलेटिव मोड FD भी कह सकते हैं। इसमें आपको क्वार्टरली कंपाउंडेड इंटरेस्ट मिलता है और इंटरेस्ट आपको टेन्योर पूरा होने पर मैच्योरिटी के समय प्रिंसिपल अमाउंट के साथ ही पे किया जाता है। अगली आती है tax saving FD. Tax saving FD minimum पाँच साल की हो सकती है, पाँच साल से ज़्यादा या पाँच साल की। इसमें आपको एटीसी का डेढ़ लाख रुपए तक का रिबेट मिल जाता है। जिन लोगों को एटीसी के बारे में जानना है वो क्या है, इनकम टैक्स में कैसे आपको छूट दिलवाती है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सीनियर सिटीजन FD ये सिर्फ साठ साल से प्लस की उम्र के लोगों के लिए होती है। इसमें आपको आधा परसेंट ब्याज नॉर्मल FD के मुकाबले में ज़्यादा मिलता है। कई बैंक्स फ्लेक्सिबल टेन्योर और प्री मैच्योर के फ्लेक्सिबल रूल्स इसके अंदर आपको ऑफर करते हैं। flexi FD ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये FD लिंक होती है आपके सेविंग अकाउंट के साथ। आपको अपने सेविंग अकाउंट का एक लिमिट सेट करना है कि मुझे मेरे सेविंग अकाउंट के अंदर इतना बैलेंस चाहिए। मान लीजिए आपने चालीस हज़ार रुपये लिमिट सेट कर दिया अपने सेविंग अकाउंट का, तो जब भी कभी आपके सेविंग अकाउंट में चालीस हज़ार से ज़्यादा पैसे पड़े होंगे, वो ज़्यादा जितनी भी रकम होगी वो अपने आप flexi FD अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र हो जाएगी, आपको FD का रेट उस पर मिलने लगेगा। मान लीजिए आपके अकाउंट में एक समय साठ हज़ार रुपये कहीं से आ गए, तो चालीस हज़ार प्लस साठ हज़ार आपके अकाउंट में लाख रुपया हो जाता है, तो वो साठ हज़ार रुपये आपके ऑटोमेटिकली फ्लेक्सी अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। यही नहीं, अब आपको अचानक से पचास हज़ार रुपये की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन आपके सेविंग अकाउंट में तो चालीस ही हज़ार रुपये पड़े हैं। तो आप सिंपली अपना चेक पेश करेंगे बैंक को पचास हज़ार रुपये निकालने के लिए और चालीस हज़ार आपके सेविंग अकाउंट में से और दस हज़ार फ्लेक्सी अकाउंट में से निकलकर आपको पचास हज़ार पे कर दिए जाएंगे। ये है flexi FD का सिस्टम। ये बहुत ही अच्छी FD है। रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़रा सा कम रहता है नॉर्मल FD के मुकाबले में, लेकिन आपको लिक्विडिटी मिलती है। जहां पर आपको flexi FD की ऑप्शन मिलती हो वहां ज़रूर लेनी चाहिए। कॉरपोरेट FD ये कंपनीज के लिए है, इसमें हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट रहता है, यहाँ तक कि बार्गेनिंग भी कर सकते हो आप बैंक से या फिर जहाँ भी कॉरपोरेट इंस्टीट्यूशन है जो जहाँ आप FD करवाना चाहते हो। अगर आपका अमाउंट अच्छा खासा बड़ा अमाउंट है तो आप बार्गेन करके अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट भी ले सकते हैं। एनआरआईज के लिए दो तरह की FD होती हैं, एनआरई FD और एनआरओ FD. एनआरई FD उन एनआरआईज के लिए बेस्ट है जो इंडिया से बाहर ही अर्न कर रहे हैं, यानी फॉरेन करेंसी में अर्न करते हैं और उसे इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करके इंडिया में FD करवाना चाहते हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा इसका ये रहता है कि ये FD का इंटरेस्ट 100% टैक्स फ्री रहता है, लेकिन इसमें डिसएडवांटेज ये है कि जो भी रकम आपने इन्वेस्ट की है वो करेंसी रेट के फ्लक्चुएशन के साथ घटती बढ़ती रहती है। एनआरआईज के लिए दूसरा ऑप्शन होता है एनआरओ FD। ये उन लोगों के लिए है जो इंडियन करेंसी के अंदर अर्न करते हैं, एनआरआई हैं, रहते इंडिया से बाहर है लेकिन इंडियन करेंसी में अर्न कर रहे हैं और इंडिया में FD करवाना चाहते हैं। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसमें करेंसी रेट का फ्लक्चुएशन कोई इफेक्ट नहीं करता, लेकिन डिसएडवांटेज ये होता है कि 30% आपको इसमें टैक्स पे करना पड़ता है। दोस्तों आज के वीडियो में ब्रीफ इतना ही कि FD के ये बहुत प्रकार हैं। अगली बार FD करवाने जाएं तो ध्यान रखें कि किस तरह की FD आप करवाने वाले हैं। flexi FD का ऑप्शन ज़रूर अपने बैंक में पूछें, अगर flexi FD का ऑप्शन मिलता है तो आप flexi FD ही करवाएं। फिर भी अगर आपके कोई सवाल हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। different moods को देखने के लिए शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।